जय हिंद everyone, welcome back our YouTube channel TOPPER GYAN ACADEMY। तो बात करेंगे coastguard GDDB 2 2024 की वैकेंसीज जो हैं वो कब आएंगी, फॉर्म कब भरेंगे, नोटिफिकेशन आप सभी का आने वाला है और ज़रूरी खबर रहती है कि Age Limit क्या रहेगी एंड फॉर्म भरने की डेट, मेन चीज़ है फॉर्म भरने की डेट, एग्जाम डेट से रिलेटेड सारी खबर वन टू वन करने वाले हैं। मेरा नाम है मोहम्मद जावेद और आज हम बात करने वाले हैं डिटेल में इसके बारे में, ठीक है। ये है हमारा टेलीग्राम चैनल जहां पर आप सभी को सारी तरीके की प्रीवियस ईयर की पीडीएफ मिल जाएंगी। आप लोग जाकर इसको ज्वाइन कर सकते हैं, एयरफोर्स, नेवी, कोस्ट गार्ड सारे एग्जामों के लिए TOPPER GYAN ACADEMY Telegram पर। दूसरा यहाँ पर ध्यान देंगे, आपके लिए एक न्यू ग्रुप, वो भी आप सभी का इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए बना रहा हूं मैं, जाएं, उसका लिंक मिलेगा आप सभी को इसी टेलीग्राम पर, आप लोग जाकर ज्वाइन हो जाएंगे वहां से, ठीक है। आपके जो फॉर्म आएंगे, ठीक है, फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे सेकंड वीक से। मेरे अकॉर्डिंग लास्ट टाइम आप सभी के 6 फरवरी को ये आ गए थे, तो इसका नोटिफिकेशन आप सभी को जनवरी के आखिर के कोई सी भी दिन में या फिर फरवरी के बिल्कुल शुरू में आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म आप सभी के फरवरी में सेकेंड वीक में भरे जाएंगे, लगभग 8 तारीख के आसपास फॉर्म अप्लाई होने वाले हैं। नंबर 1 पॉइंट आपका बन जाता है। आगे बात करते हैं qualification and age limit. Age आप सभी की 18 से लेकर 22 साल के बीच में रहती है। 5 साल की छूट होती है एस सी एस टी वालों को और 3 साल की छूट है ओबीसी वालों को, ठीक है। एक्चुअल में रियल डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगी वो देख लेते हैं। रियल डेट ऑफ बर्थ वो बाद में देखेंगे, वेट करें आप लोग। एजुकेशन क्वालिफिकेशन 12th पास, ठीक है। इसमें दो सेक्शन होते हैं। अगर डीबी की बात करते हैं 10th पास कुछ भी है फॉर्म भरेगा। जीडी की बात करते हैं 12th पास, मैथ्स फिजिक्स हो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यांत्रिक वाले डिप्लोमा चाहिए। आगे बात करते हैं, सिलेबस है और यहाँ पर एग्जाम होगा आप सभी का कब, मार्च या फिर अप्रैल में। मेरे अकॉर्डिंग डेट जो कंफर्म है थर्ड वीक मार्च या फिर लास्ट मार्च में, 20 तारीख के बाद, आफ्टर 20, 20 के बाद आप सभी का 20 मार्च के बाद एग्जाम कभी भी हो जाएगा मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर ये कंफर्म है। अब बात करते हैं, ये सिलेबस है सेक्शन 1 सेक्शन सेकंड, ठीक है, ये सिलेबस आता है। तो इसके लिए एक बेस्ट बुक तैयारी करने के लिए आज से ही एक बेस्ट बुक ले लेना, वो आपको बता देता हूँ साथ साथ, ठीक है। फिर नेक्स्ट आगे बात करते हैं। यहाँ पर सारे मेरे प्रेता परेशान आत्माएं जिसको बुक चाहिए, एसके पब्लिकेशन की one of the best book आप लोग ले लेना, ठीक है। इंडियन कोस्ट गार्ड की db gd Yantrik के लिए अच्छी बुक है और आप लोग पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे ही फंसते हैं आप सभी के। Section first Hindi and English दोनों लैंग्वेज में मिलेगा और ये सब लोग परचेज कर सकते हैं इसको। अगर बात करते हैं सेक्शन सेकंड जो कि जीडी वाले के लिए लेनी है सिर्फ, ठीक है, सिर्फ जीडी वाले ही इस बुक को लेंगे। ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेगी। और ये जो बुक दे रखी है ना, ये जो बुक है नए सिलेबस पर आधारित है, ठीक है। और इसमें जो सॉल्यूशन है, मैथ्स हो, फिजिक्स हो, साइंस हो, जो भी सॉल्यूशन दे रखा है बिल्कुल यूनिक तरीके से आप सभी का सोल्व कर रखा है।
वाइज ट्रिक वाइज, ठीक है, कैसे ट्रिक के साथ इसको सोल्व कर रखा है विद एग्जाम्पल, और साथ में प्रैक्टिस के लिए अलग से क्वेश्चन भी हैं एंड जो डाउट आता है वो आप लोग मुझसे भी क्लियर करा सकते हैं। ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अच्छे से अवेलेबल है। इसको परचेज करने के लिए इसके डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप लोग जाकर उससे परचेज कर सकते हैं सिंपल, ठीक है। आपको वहाँ से नहीं करना, दूसरा ऑप्शन आप लोग अमेजोन फ्लिपकार्ट से कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग ऑफलाइन जाकर कहीं से भी ले सकते हैं, ऑफलाइन ले भी सकते हैं, ठीक है, ऑफलाइन आपको मिल जाएगी। तो आप लोग आस पड़ोस की किसी भी दुकान पर जाएंगे आपको एसके पब्लिकेशन की बुक मिल जाएगी, ठीक है। फोटो मैंने आपको दिखा दिया, स्क्रीनशॉट ले लें इसका और जाकर आप लोग इस बुक को ले सकते हैं, अच्छी बुक है, ठीक है। Section first only section first DB वालों के लिए होता है और सेक्शन सेकंड की बात करते हैं, ये दोनों के लिए होता है, ठीक है। जीडी वाले दोनों सेक्शन देते हैं। इसमें आप सभी का मैथ्स, साइंस, इंग्लिश, रीजनिंग और ये इनके क्वेश्चन लिखे हुए हैं। सेकंड में मैथ्स और फिजिक्स आता है, ये ट्वेल्थ लेवल का होता है। ऊपर वाला आप सभी का टेंथ सिलेबस होता है, लिखा हुआ है यहाँ पर क्लियरली। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, आप सभी लोग जितने भी यहाँ पर देख रहे हैं, इस बार जो Age Limit है मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी, इसमें थोड़ा सा बदलाव हो सकता है, वो बाद में चलेंगे। फिलहाल मैंने आप सभी को लास्ट डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पर रखा है, ठीक है। ध्यान देंगे क्या डेट ऑफ बर्थ रहेगी, एक ग्यारह दो हज़ार दो से लेकर तीस दस दो हज़ार छः, यानी कि इसके बाद कोई फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएगा। यहाँ पर आपका थोड़ा सा चेंजेस हो सकते हैं, तीस की जगह अट्ठाईस हो, सत्ताईस हो, बाकी इसके बाद नहीं भर सकता। ओबीसी वालों के लिए मिलती है तीन साल की छूट, ओबीसी वालों के लिए मिल जाती है, जो कि ओबीसी से अगर बताते हैं हम तो उन्नीस सौ निन्यानवे, जिसकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ निन्यानवे है ना, वो यहाँ पर इस फॉर्म को भर सकता है इसकी जगह, दो की जगह। अगर एससी वालों की बात करते हैं, एससी या फिर एसटी, तो एससी एसटी में जिसकी उन्नीस सौ सत्तानवे है वो भी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो चुकी है, डेट ऑफ बर्थ क्लियर है। अब बात कर देते हैं, सबसे पहले आप लोग फॉर्म भरेंगे, आपके फॉर्म फरवरी में होंगे। फरवरी के बाद आप सभी का आता है क्वालिफिकेशन, मैंने आपको बता दी है। डीबी के लिए टेंथ पास, जीडी के लिए ट्वेल्थ पास, फिजिक्स और मैथमेटिक्स कंपलसरी आप सभी के होने चाहिए। नेक्स्ट आता है सिलेबस हो चुका है। अगर बात करते हैं आप सभी का नेक्स्ट आता है, उसके बाद क्या होगा, जब आप लोग स्टेज वन का एग्जाम यानी कि कंप्यूटर टेस्ट सीबीटी पास कर लेते हैं तो आपका होता है सेक्शन सेकंड, उसमें एक टेस्ट होता है, उसके बाद वो आपको यहाँ यहाँ पर होगा फिजिकल टेस्ट, ठीक है। फिजिकल में क्या क्या होगा उसको देख लेते हैं। फिजिकल में आप सभी का आता है सोलह सौ मीटर की रेस होगी, कितने मिनट की, सोलह सौ मीटर, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रेस होगी और सात मिनट में, कितनी देर में, सात मिनट में ये डेट होने वाली है। और बीस स्कोर्स होंगे, ठीक है, आप सभी के, और लगभग बीस ही उठक बैठक आप सभी के यहाँ पर होने वाली है, ठीक है, चलेगा।
तो यहाँ पर ये चीज़ें आप सभी की होने वाली हैं और इसमें ही आप सभी का यहाँ पर साथ में और चीज़ें होती हैं। दस पुशअप्स होते हैं आप सभी की, बीस स्क्वाट्स या फिर कह सकते हैं उठक बैठक, दस पुशअप्स बिल्कुल क्लियरली होते हैं। मैं खुद देकर आया हूँ, मेरे पास एक्सपीरियंस है इस चीज़ का, तो आप लोग इसको मेरे अकॉर्डिंग पूछ सकते हैं कि भाई मेरा ये डाउट है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जाकर आप लोग पूछ सकते हैं कि भाई मेरा ये डाउट है, ये करना है वो करना है, ठीक है। तो I think मैंने आप सभी को सारी प्रोसेस बता दी है। उसके बाद जो इसको पास कर लेता है उसके फिर मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद आप सभी की ज्वाइनिंग हो जाएगी और आप लोग जाकर ज्वाइनिंग करेंगे I N S Chilka में। कहाँ पर? I N S Chilka में ट्रेनिंग करते हैं। और यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हैं। एंड आने वाले एग्जाम के लिए नेक्स्ट स्ट्रेटजी क्या होगी कि आने वाले नेक्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी कैसे करनी है, उसके लिए आप लोग मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना होगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है। वो मैं आपको आगे वीडियो बाय वीडियो बनाता रहूँगा कि कैसे क्या करना है। अब फिलहाल अब बात करते हैं नंबर वन पॉइंट आता है, ठीक है। एक तो हमारा ग्रुप बनेगा, हमारा ग्रुप बनने वाला है, तो उस ग्रुप को आप लोग जाकर अभी ज्वाइन कर लेना। कहाँ पर मिलेगा वो? टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक कहाँ पर है? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप लोग जाएंगे या फिर TOPPER GYAN ACADEMY search कर लें टेलीग्राम, आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें अपने दोस्तों में। जय हिंद मेरे भाई।